आज हम बहुत ही टेस्टी और हेल्दी sabudana का खिचड़ी बनाएंगे। तो इसके लिए एक कप sabudana लेंगे, इसमें पानी डालकर अच्छे से एक बार धो लेंगे। धोने के बाद गैस के ऊपर प्रेशर कुकर रखेंगे। प्रेशर कुकर में एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद आधा कप मूंगफली लेंगे, इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली रोस्ट होने के बाद एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो हरी मिर्च डालेंगे, कुछ करी पत्ता डालेंगे, एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे। एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद एक बड़ा साइज का कटा हुआ आलू डाल देंगे। इसे भी एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। आलू फ्राई होने के बाद धो के रखा हुआ sabudana डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच चीनी डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद हरा धनिया डालेंगे, दो कप पानी डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने देंगे। दो सीटी आने के बाद प्रेशर कुकर का सारा प्रेशर निकल जाने के बाद इसका ढक्कन खोलेंगे। sabudana का खिचड़ी बनकर तैयार है।